प्रश्न है, एक घनाभ का आयतन 600 घन सेंटीमीटर है, यदि उसकी लंबाई 12 सेंटीमीटर और चौड़ाई 10 सेंटीमीटर हो तो उसकी ऊंचाई निकालें। तो जो ज्ञात है उसको लिख लेते हैं दोस्तों। तो दिया है लंबाई, घनाभ की लंबाई है 12 सेंटीमीटर और चौड़ाई है 10 सेंटीमीटर। ऊंचाई कह रहा है ज्ञात कीजिए। और एक चीज जो दिया गया है आयतन, घनाभ का आयतन, घनाभ का आयतन जो दिया गया है वो है 600 घन सेंटीमीटर। तो इसी घनाभ के आयतन से ही हम ऊंचाई ज्ञात करेंगे। अब दोस्तों यहाँ देखिए घनाभ का आयतन बराबर क्या होता है, घनाभ का आयतन बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई बराबर इधर 600। अब लंबाई का मान क्या है 12, तो यहाँ रखेंगे 12, चौड़ाई है 10, ऊंचाई आपको निकालना है और इधर लिखेंगे 600। अब हमें यच का मान ज्ञात करना है तो यच यहाँ रोकेंगे और 600 दाएं पक्ष में था और ये 12 और 10 को इधर लाएंगे तो यहाँ नीचे आ जाएगा 12 गुणे 10, इससे ये कट गया, बारह इक्के बारह, बारह पंजे साठ, तो यच बराबर जो आया पाँच आया। पाँच क्या होगा सेंटीमीटर। तो यह है दोस्तों उत्तर।